Welcome to UPSC exam prep. आज है 8 दिसंबर 2023 और स्वागत है आपका Current Affairs News Discussion में। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा पहला आर्टिकल है आज का भारतीय दंड संहिता की धारा 134 के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। सेक्शन 34 क्या है? तो अभी सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में स्पष्ट किया है कि भारतीय दंड संहिता की धारा 34 को लागू करने के लिए सभी सह अभियुक्त व्यक्तियों के बीच एक समान इरादा होना चाहिए जो एक साझा उद्देश्य और डिजाइन का संकेत देता है। आईपीसी की धारा 34 क्या है तो इसके बारे में देखते हैं। आईपीसी की धारा 34 सामान्य इरादों को आगे बढ़ाने के लिए कई व्यक्तियों द्वारा किए गए कार्यों को बताती है। यह धारा स्पष्ट करती है कि जब कोई आपराधिक कार्य सभी के सामान्य इरादे को आगे बढ़ाने के लिए कई व्यक्तियों द्वारा किया जाता है तो ऐसे प्रत्येक व्यक्ति उस कार्य के लिए उसी तरह से उत्तरदायी होगा जैसे कि यह अकेले और उसके द्वारा किया गया हो। ये प्रावधान जो किसी कार्य के लिए संयुक्त दोषी मानता है, ये आपराधिक कानून की मूल अवधारणा से भटक जाता है, जिसमें कहा गया है कि एक व्यक्ति केवल अपने द्वारा किए गए अपराधों के लिए जिम्मेदार है, दूसरे कार्यों के लिए नहीं। धारा 34 किसी विशिष्ट अपराध के बारे में नहीं बताती है, यह केवल साक्ष्य का नियम बताता है कि यदि दो या दो से अधिक व्यक्ति सामान्य इरादे से अपराध करते हैं तो उनमें से प्रत्येक व्यक्ति को संयुक्त रूप से उत्तरदायी ठहराया जाएगा। इस अपराध के लिए सजा सजा उनके द्वारा जो किए गए अपराध हैं उसके अनुरूप होगी। और उदाहरण के लिए यदि हत्या का अपराध एक सामान्य उद्देश्य को आगे बढ़ाने के लिए किया गया है तो उसमें प्रत्येक को भारतीय दंड संहिता की 1860 की धारा 302 और धारा 34 के तहत उत्तरदायी ठहराया जाएगा। धारा 34 उन मामलों में व्यक्तिगत जवाबदेही सुनिश्चित करने में मदद करती है जहां किसी समूह द्वारा संचालित आपराधिक कृत्य में शामिल सभी व्यक्तियों के सामान्य उद्देश्यों के समर्थन में की गई कोई गतिविधि है तो उसमें व्यक्तिगत दायित्व उसको को साबित करना मुश्किल हो जाता है। ये ध्यान रखना बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अनु अनुच्छेद 34 में प्रत्येक अभियुक्त को आपराधिक कृत्य के हर पहलू में सक्रिय रूप से भाग लेने की आवश्यकता नहीं है। जब तक अपराध में समग्र कमीशन में साझा इरादा और सक्रिय भागीदारी है तब तक प्रत्येक व्यक्ति को समान रूप से जिम्मेदार ठहराया जाएगा। ये अनुच्छेद गलत टाइप हो गया, धारा चौंतीस होगा। अनु ये अनुच्छेद 34 को लागू करने के लिए निम्नलिखित आवश्यक सामग्री मौजूद होनी चाहिए। यानी धारा 34 को लागू करने के लिए कुछ चीज़ें हैं जो आवश्यक होनी चाहिए। इसमें से अनेक लोगों द्वारा किया गया आपराधिक कृत्य और उस आपराधिक कृत्य को करने के लिए सभी एक समान इरादा रखना होना चाहिए। जो भी चार व्यक्ति शामिल हैं या छह व्यक्ति शामिल हैं उनका इरादा एक ही होना चाहिए। और इस सिद्धांत के संदर्भ में हरिओम बनाम उत्तर प्रदेश राज्य के मामले में ये माना गया था कि ये आवश्यक नहीं है कि कोई पूर्व साजिश या पूर्व साधना होनी चाहिए, साथ ही इरादा घटना के दौरान भी बन सकता है। प्रत्येक आरोपी को की सक्रिय भागीदारी होनी चाहिए और इसमें आपराधिक कृत्य के कमीशन को सक्रिय रूप से भाग लेना चाहिए। अपराध स्थल पर केवल उपस्थिति ही पर्याप्त नहीं होती है। हमारा अगला आर्टिकल है पल्सर के बारे में, तो देख लेते हैं पल्सर क्या है। अभी ऑस्ट्रेलियाई स्क्वायर किलोमीटर एरे पाथफाइंडर का उपयोग करते हुए एक खगोलविदों ने हाल ही में एक नए पल्सर की खोज की है, जिसे नाम P S R J ten thirty two और फाइव एट ज़ीरो फोर रखा गया है। तो पल्सर के बारे में देखते हैं। तो ये पल्सर घूर्णन करने वाले न्यूट्रॉन तारे होते हैं, जिसमें बहुत नियमित अंतराल पर विकिरण स्पंदन पाए जाते हैं और जो आमतौर पर मिली सेकंड से लेकर सेकंड तक होते हैं। पल्सर में बहुत मजबूत चुंबकीय क्षेत्र होता है, जो दो चुंबकीय ध्रुवों के साथ कणों के जेट को बाहर निकालते हैं और ये तुरंत कण प्रकाश की बहुत शक्तिशाली किरणें उत्पन्न करते हैं। जब ये चुंब चुम दो ध्रुवों के बीच जो जेट को बाहर निकालते हैं तो ये बहुत अधिक रोशनी पैदा करते हैं। देखो ये बहुत ज़्यादा रोशनी दिख रही होगी। चुंबकीय क्षेत्र अक्सर घूर्णन अक्ष के साथ संरेखित हो नहीं होता, इसलिए तारे के घूमने पर कणों और उनके प्रकाश की किरणें चारों ओर घूम जाती हैं। जब किरण हमारी दृष्टि रेखा को पार करती है तो हमें एक स्पंदन दिखाई देता है। दूसरे शब्दों में अगर कहें तो जैसा जैसे ही हम किरण पृथ्वी के ऊपर से गुजरती है तो पल्सर चालू या बंद होते दिखाई देते देने लगते हैं। पल्सर इसका द्रव्यमान सूर्य से 1.18 से 1.97 गुना मध्य होता है, लेकिन ये अधिकांश पल्सर का द्रव्यमान सूर्य के 1.35 के बीच गुना इसके बीच होता है। अब देख लेते हैं न्यूट्रॉन स्टार क्या होते हैं। तो ये न्यूट्रॉन तारे ये अत्यंत सघन और सघन खगोलीय पिंड हैं जो एक विशाल तारे का ईंधन खत्म हो जाने पर निर्मित होता है। ये अपने गुरुत्वाकर्षण के कारण ढह जाता है और तारे का सबसे केंद्रीय क्षेत्र उसका कोर ढह जाता है। फिर प्रत्येक प्रोटॉन व इलेक्ट्रॉन को एक साथ दबाकर न्यूट्रॉन में बदल देता है। यदि ढहते हुए जो तारा खत्म हो रहा होता है उसका कोर लगभग एक से तीन सौर द्रव्यमान के बीच होता है, तो ये नवनिर्मित न्यूट्रॉन एक न्यूट्रॉन तारे को पीछे छोड़ते हुए उसका पतन को रोक सकते हैं। अधिक द्रव्यमान वाले तारे तारकीय द्रव्यमान वाले ब्लैक होल में ढहने ढहते लग, ढहने लगते हैं। क्योंकि न्यूट्रॉन तारों में तारे के रूप में अपना अस्तित्व शुरू किया, इसलिए पूरी आकाशगंगा में उन्हें स्थानों पर बिखेरे हुए हैं जहां हमें तारे मिलते हैं और सितारों की तरह उन्हें स्वयं या किसी साथी के साथ बाइनरी प्रणाली में पाया जा सकता है। हमारा अगला आर्टिकल है कंपनियों का समूह सिद्धांत के बारे में। तो भाई देख लेते हैं।
अभी हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय की एक संविधान पीठ ने कहा है कि एक मध्यस्थता समझौता कंपनियों के समूह सिद्धांत के अनुसार गैर हस्ताक्षरकर्ताओं को बाध्य कर सकता है। तो इसके बारे में देखते हैं। तो ये कंपनियों के समूह सिद्धांत में कहा गया है कि किसी एक कंपनी जो मध्यस्थता समझौते पर गैर हस्ताक्षर करता है तब भी वह समझौते से बंधी हो, होगी यदि ऐसी कंपनी समझौते पर हस्ताक्षर करने वाली कंपनियों के समूह की सदस्य है। यह सिद्धांत मानता है कि मध्यस्थता समझौते के पक्षकारों ने पारंपरिक रूप से ऐसे गैर हस्ताक्षरकर्ता को बाध्य करने का इरादा किया है। यह मध्यस्थता अदालत में में जाए बिना पक्षों के बीच विवादों को सुलझाने की एक व्यवस्था है, जो विवाद पर निर्णय देने के लिए एक तटस्थ व्यक्ति नियुक्त किया जाता है। इसमें जो मतलब व्यक्ति हो, जो जो पक्षपात ना करता हो, उसको नियुक्त किया जाता है और मध्यस्थ का निर्णय कानूनी रूप से लागू करने के योग्य होता है। कंपनियों का समूह इसकी अवधारणा घरेलू कानूनी सिद्धांतों पर आधारित है। आधारित अन्य जो गैर हस्ताक्षरकर्ता सिद्धांत के विपरीत अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता न्यायशास्त्र पर आधारित होती है। इस सिद्धांत को पहली बार भारतीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा Chloro Controls India Private Limited बनाम Severn Trent Water Purification Inc 2013 में मान्यता दी गई थी। तब से भारतीय अदालतों ने हस्ताक्षरकर्ताओं की समूह कंपनियों को मध्यस्थता समझौते से बांधने के लिए एक सिद्धांत लागू किया है। सर्वोच्च न्यायालय ने O N G C limited बनाम डिस्कवरी इंटरप्राइजेज लिमिटेड मामले में तय करने के लिए कुछ कारकों पर विचार भी किया था कि सिद्धांत लागू होगा या नहीं होगा। ये पार्टियों का पल्सर इरादा है, है मतलब वो उनके ऊपर है कि सिद्धांत लागू होगा नहीं होगा, ये पार्टी फैसला ले सकती है। इसमें गैर हस्ताक्षरकर्ता का उस पक्ष के संबंध में जो समझौता का हस्ताक्षर करता है और विषय वस्तु की समानता होनी चाहिए, लेन देन की समग्र प्रकृति, अनुबंध का निष्पादन, ये चीज़ें होनी चाहिए। इसमें भारतीय कंपनियां समूह सिद्धांत को लाने के पीछे मुख्य उद्देश्य जो समग्र लेन देन में विवादों को विखंडन को रोकना था, यानी कई पक्षों में कई अनुबंधों वाले विवादों को रोकना इसका मुख्य उद्देश्य था कि मध्यस्थता करके इसको सुलझाया जा सके, इससे अदालतों का बोझ कम हो। सर्वोच्च न्यायालय का हालिया फैसला क्या आया है? तो सर्वोच्च न्यायालय ने अभी माना है कि ये आवश्यक नहीं है कि केवल मध्यस्थता समझौते पर हस्ताक्षर करने वाले व्यक्ति ही मध्यस्थता समझौते से बंधे होंगे। लिखित मध्यस्थता समझौते की आवश्यकता का मतलब ये नहीं है कि गैर हस्ताक्षरकर्ता इसके लिए बाध्य नहीं होंगे, बशर्ते कि हस्ताक्षरकर्ताओं और गैर हस्ताक्षरकर्ताओं के बीच एक परिभाषित कानूनी संबंध हो और पक्ष आचरण द्वारा इसे बंधे होने का इरादा रखते हों। गैर हस्ताक्षरकर्ता या हस्ताक्षरकर्ता के पक्षों के साथ संबंधों और उनके विषय वस्तु में उनकी व्यावसायिक भागीदारी के आधार पर मध्यस्थता समझौते के लिए पूरी तरह से अजनबी नहीं है। हमारा अगला आर्टिकल है गरबा नृत्य के बारे में, तो आइए देख लेते हैं।
अभी हाल ही में यूनेस्को द्वारा गुजरात के गरबा नृत्य को मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया है। तो इसके बारे में देख लेते हैं गरबा नृत्य के बारे में। तो ये गरबा नृत्य पूरे गुजरात राज्य और पूरे भारत में किया जाने वाला एक अनुष्ठानिक और भक्तिपूर्ण नृत्य है। ये नवरात्रि के त्यौहार के दौरान नौ दिनों तक मनाया जाता है। ये त्यौहार स्त्री ऊर्जा शक्ति की पूजा के लिए समर्पित है। इस इस स्त्री ऊर्जा की सांस्कृतिक प्रदर्शनात्मक और दृश्य अभिव्यक्तियाँ गरबा नृत्य के माध्यम से व्यक्त की जाती हैं। गरबा का प्रदर्शनात्मक और दृश्य उत्सव घरों और मंदिर प्रांगणों, गाँवों में सामाजिक स्थानों, शहरी चौराहों, सड़कों और बड़े खुले मैदानों में होता है। इस प्रकार गरबा एक सर्वव्यापी भागीदारी वाला सामुदायिक कार्यक्रम बन जाता है। ये एक धार्मिक अनुष्ठान होने के अलावा गरबा सामाजिक, आर्थिक, लिंग और कठोर संप्रदाय संरचना को कमजोर करके सामाजिक समानता को भी बढ़ावा देता है, क्योंकि इसमें सारे लोग मिलजुल के अपना डांस करते हैं, त्यौहार मनाते हैं। ये विविध और हाशिए पर रहने वाले जो समुदाय होते हैं उनके द्वारा समावेशी और सहभागी के लिए बना है, जिससे सामुदायिक बंधन मजबूत हो रहे हैं। ये नृत्य शैली यूनेस्को की सूची में जगह बनाने वाली भारत की पंद्रहवीं सांस्कृतिक वस्तु है। आई सी एच में शामिल भारत की अन्य चौदह अमूर्त सांस्कृतिक विरासतें कुछ इस प्रकार हैं। इसमें रामलीला, वैदिक मंत्रोच्चारण व कुटियाट्टम इनको 2008 में शामिल किया गया था। रमण को 2009 में शामिल किया गया। मुडिएटू कले कालवेरिया व छऊ नृत्य को 2010 में शामिल किया गया। लद्दाख का बौद्ध जप इसको 2012 में शामिल किया गया। मणिपुर का संकीर्तन इसको 2013 में शामिल किया गया। और पंजाब के डा, डांडियाला गुरु के ठठेरों द्वारा निर्मित पीतल और तांबे के बर्तन को 2014 में शामिल किया गया। योग व नवरोज को 2016 में शामिल किया गया। कुंभ मेला को 2017 में शामिल किया गया और कोलकाता के दुर्गा पूजा को 2021 में शामिल किया गया है। और अभी अब 2023 में इसको गरबा नृत्य को शामिल किया गया है। 2023 में गरबा को शामिल किया गया है। अमूर्त सांस्कृतिक विरासत क्या होती है? तो ये गरबा इस तरह से कुछ खेला जाता है। ये अमूर्त सांस्कृतिक विरासत ये स्मारकों और वस्तुओं के संग्रह पर समाप्त नहीं होती है। इसमें अपने हमारे पूर्वजों से विरासत में मिली हमारे वंशजों द्वारा दी गई जो परंपराएँ या जीवित अभिव्यक्तियाँ भी शामिल होती हैं, जैसे कि मौखिक परंपराएँ, प्रदर्शन कलाएँ, सामाजिक प्रथाएँ, अनुष्ठान, उत्सव की घटनाएँ, प्रकृति और ब्रह्मांड से संबंधित ज्ञान और प्रथाएँ या पारंपरिक उत्पादन करने के लिए जो ज्ञान और कौशल शिल्प होते हैं उन सभी को इसमें शामिल किया जाता है। हमारा अगला आर्टिकल है जेमिनी एआई मॉडल के बारे में, तो अब देख लेते हैं।
अभी हाल ही में गूगल ने अपने नवीनतम सबसे शक्तिशाली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल जेमिनी के लॉन्च करने की घोषणा की है। तो जेमिनी एआई मॉडल के बारे में जान लेते हैं। एक नया मल्टी मॉडल सामान्य एआई मॉडल है, जिसका अर्थ है कि एक ही समय में टेक्स्ट, कोड, ऑडियो, छवि और वीडियो सहित विभिन्न प्रारूपों को समझ और उसका काम कर सकता है। यानी एक ही समय में ये code, coding, decoding, video, video, audio, छवि और जो तस्वीरें होती हैं उनको सभी को जो विभिन्न प्रारूप होते हैं इनको एक ही प्रकार बार में समझ और सब कुछ काम कर सकता है। ये अब बार्ड कुछ डेवलपर प्लेटफॉर्म और यहाँ तक कि नए गूगल पिक्सल 8 प्रो उपकरण के माध्यम से दुनिया भर में उपयोगकर्ताओं के लिए ये उपलब्ध है। ये दुनिया की सबसे लोकप्रिय प्रोग्रामिंग भाषा जैसे कि Python, Java, C, C plus plus, C double plus और गो में उच्च गुणवत्ता वाले कोड को समझ और समझ उसमें उत्पन्न उसको कर सकता है, उसको उसको समझ और समझा में समझने में उत्पन्न कर सकता है। ये तीन आकारों में आता है। इसमें अभी लॉन्च होने वाला अल्ट्रा प्रो और नैनो है। इसमें अभी जो लॉन्च किया है गूगल ने उसमें अल्ट्रा प्रो और नैनो है। जैसे कि इसे फोटो में दिखाया गया है, अभी ये तीन लॉन्च किए गए हैं, इसमें अल्ट्रा प्रो और नैनो ये तीन अभी लॉन्च किए गए हैं। जेमिनी अल्ट्रा सबसे बड़ा और सबसे सक्षम मॉडल है। ये अत्यधिक जटिल कार्यों के लिए होगा। ये अब शुरुआती प्रयोग और फीडबैक के लिए केवल चुनिंदा ग्राहकों, डेवलपर्स, भागीदारों और सुरक्षा और जिम्मेदारी विशेषज्ञों के लिए उपलब्ध होगा। जेमिनी प्रो विभिन्न प्रकार के कार्यों को पूरा करने के लिए सर्वश्रेष्ठ होगा। ये अब दुनिया भर के नियमित उपयोगिताओं के लिए बार्ड में उपलब्ध है। जेमिनी नैनो ऑन डिवाइस कार्यों का प्रबंधन करेगा और पहले से ये पिक्सल 8 प्रो पर उपलब्ध है, जो रिकॉर्डर ऐप के सारांश और जीबोर्ड के माध्यम से स्मार्ट रिप्लाई जैसी नई सुविधाओं को सशक्त बनाता है। हमारा अगला आर्टिकल है कोपिली भ्रंश क्षेत्र के बारे में। तो आइए देख लेते हैं। ये कोपिली भ्रंश एरिया है, ये जी डॉट डॉट है ये। तो आइए इसके बारे में देखते हैं। अभी हाल ही में एक अभूतपूर्व खोज में भारतीय भूचुंबकत्व संस्थान के शोधकर्ताओं ने सक्रिय कोपिली फॉल्ट क्षेत्र में एक भूकंप जन्य द्रवीकृत विशेष विशेषताओं की पहचान की है। कोपली फॉल्ट जोन के बारे में देखते हैं तो ये पूर्वोत्तर क्षेत्र में स्थित 300 किलोमीटर लंबी और 50 किलोमीटर चौड़ी रेखा है। यह मणिपुर के पश्चिमी भाग से भूटान के अरुणाचल, भूटान, अरुणाचल प्रदेश और असम के थ्री जंक्शन तक फैला हुआ है। यह हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट के करीब है और ये भूकंप, भूकंपीय रूप से सक्रिय क्षेत्र है जो उच्चतम खतरे वाले जोन 5 में आता है, मान लो हाईएस्ट खतरा है इसको। भारतीय प्लेट में यूरेशियन प्लेट के नीचे दबने के कारण ये टकराव संबंधी टेक्टोनिक्स से जुड़ा हुआ है। दो स्वयं एक ट्रांसप्रेशनल फ्रैक्चर है जो निचले क्रिस्टल डेक्स्ट्रल स्ट्राइक स्लिप भूकंप उत्पन्न करता है। कोपिली नदी और उसके सहायक नदियों के जलोढ़ से भरा यह एक विवर्तनिक अवसाद कोपिली भ्रंश क्षेत्र के में अतीत में अठारह सौ उनहत्तर के भूकंप मतलब यहाँ पर 7.8 की तीव्रता से और 1943 में 7.3 की तीव्रता सहित कई भूकंपीय गतिविधियाँ यहाँ पर देखी गई हैं, यानी बहुत ज़्यादा तीव्रता से भूकंप आया। हमारा अगला आर्टिकल है सोलर ऑर्बिटर के बारे में, तो आइए देख लेते हैं। अभी हाल ही में यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के सोलर ऑर्बिटर ने सूर्य की पूर्ण डिस्क और बहाली वातावरण कोरोना की अभी तक की सबसे विस्तृत तस्वीर खींची है। तो तभी ये चर्चा में है, देखते हैं सोलर ऑर्बिट के बारे में। तो ये 10 वैज्ञानिक उपकरणों के लिए हुए एक सूर्य अवलोकन उपग्रह जो सूर्य कैसे काम करता है उसके बारे में जानकारी ये देगा। ये अभूतपूर्व जानकारी प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है कि मतलब सूर्य किस तरह से काम करता है उसकी जानकारी के लिए भेजा गया था। इसकी कल्पना सूर्य और उसके आंतरिक हेलोस्फीयर सौर मंडल में अज्ञात जो आंतरिक क्षेत्र होते हैं और उनके करीबी हैं जो उनका अध्ययन करने के लिए इसका की गई है। ये यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी और नासा का संयुक्त मिशन है। ये सूर्य पर भेजी गई अभी तक की सबसे जटिल वैज्ञानिक प्रयोगशाला है। ये पूर्व ये पूर्व में किसी भी अंतरिक्ष यान की तुलना में अधिक नज़दीकी से सूर्य की तस्वीरों को लेगा और पहली बार सूर्य के अज्ञात ध्रुवीय क्षेत्र को देखेगा। 10 फरवरी 2020 को लॉन्च किए गए मिशन से इसी वर्ष जून में खींची गई प्रथम छवियां जारी की हैं। इसने दिसंबर 2021 में पृथ्वी और शुक्र पर कई गुरुत्वाकर्षण सहायता युक्तियों के बाद अपना पूर्ण विज्ञान संचालन शुरू किया था। यह सूर्य के चारों ओर एक अंडाकार कक्षा का अनुकरण करता है जिसका निकटतम बिंदु पेरीहेलियन सूर्य के लगभग 25 मिलियन मील यानी 40 मिलियन किलोमीटर दूर है, जो बुध की कक्षा से अधिक निकट है। उपकरण तो इसमें सूर्य तथा सौर कोरोना का निरीक्षण करने के लिए 6 रिमोट सेंसिंग उपकरण और सौर हवा, ऊर्जावान कणों और विद्युत चुम्बकीय क्षेत्रों को मापने के लिए 4 स्वस्थानीय उपकरण हैं। यह मिशन कम से कम 2027 तक जारी रहेगा। हमारा अगला आर्टिकल है मेगा माउथ शार्क के बारे में, तो आइए देख लेते हैं। ये मेगा माउथ शार्क का फोटो है, इस तरह से कुछ दिखती है। अभी हाल ही में एक गर्भवती मेगा माउथ शार्क दुर्लभ और गहरे पानी की प्रजाति फिलीपींस के एक समुद्र तट पर बहती हुई पाई गई थी। ये मेगा माउथ शार्क के बारे में देख लेते हैं। तो ये गहरे पानी में रहने वाली शार्क की एक अत्यंत दुर्लभ और असामान्य प्रजाति है। इसका वैज्ञानिक नाम मेगा चश्मा पेलागियोस है और इसका वितरण मतलब ये कहाँ पाई जाती है, तो ऐसा माना जाता है कि ये 40 डिग्री नॉर्थ से 40 डिग्री साउथ अक्षांशों के बीच क्षेत्र में पाई जाती है। ये शार्क अटलांटिक, भारतीय प्रशांत महासागरों में पाई जाती है। इसका पर्यायवास तो ये गहरे समुद्र के पानी में रहती है और इस प्रजाति को अपना पर्यावास में केवल कुछ ही बार देखा गया है और वैज्ञानिकों के अनुसार ये 60 से भी कम जंतुओं को अभी तक पकड़ा या देखा गया है। इसकी विशेषता विशेषता क्या है? तो ये बड़ी प्रजा, एक बड़ी प्रजाति है मछली की, मतलब जिसका वजन 2700 पाउंड यानी 1215 किलोग्राम होता है। ये आमतौर पर 425 से 515 सेंटीमीटर लंबी होती है। इसमें मादाएं नर से बड़ी होती हैं। इन्हें विशाल मुलायम सिर, इनका बड़े मुंह जो सिर के आगे किनारे पर स्थित होता है, उसको आसानी से पहचान इसको किया जा सकता है उसी, इसी के कारण। इसके शरीर का ऊपरी भाग भूरा से नीला काला और निचला भाग हल्का भूरे रंग का होता है। इसके ऊपरी और निचले जबड़े पर छोटे झुके हुए दांतों की एक श्रृंखला होती है। ये फिल्टर फीडर है और पसंदीदा प्लवक के शिकार को फिल्टर करने के लिए अपने मुंह को लगातार खोलकर ये रखकर तैरती हैं। ये अपने मुंह के अंदर का भाग प्रकाश पैदा करने वाले अंगों से ढका होता है, जिसका उपयोग समुद्री क्रस्टेशियंस और अन्य संभावित शिकार को आकर्षित करने के लिए ये किया करती हैं। संरक्षण की स्थिति इसकी है तो ये आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट होती है उसमें लीस्ट कंसर्न है, मतलब कोई चिंता वाली बात नहीं है। हमारा अगला आर्टिकल है मल्टीपल स्क्लेरोसिस के बारे में। मल्टीपल स्क्लेरो स्क्लेरोसिस के बारे में तो देख लेते हैं। अभी हाल ही में शोधकर्ताओं ने बताया है कि मल्टीपल स्केलेरोसिस के निदान से पूर्व व्यक्तियों में अवसाद, कब्ज, मूत्र पथ के संक्रमण और यौन समस्याएं होने का अधिक संभावना देखी गई है। तो ये मल्टीपल स्क्लेरोसिस ये केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की एक दीर्घकालिक बीमारी है। इससे पीड़ित लोगों में प्रतिरक्षा प्रणाली, मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी में नसों को घेरने वाले सुरक्षात्मक आवरण माइलिन की कोशिकाओं पर हमला करती है। माइलिन आवरण को नुकसान होने से मस्तिष्क शरीर के अन्य हिस्सों तक तंत्रिका तंत्र संकेत बाधित बाधित होते हैं। इससे क्षति इसकी क्षति मस्तिष्क, रीढ़ की हड्डी और आंखों पर इससे प्रभाव पड़ता है। अंततः ये बीमारी तंत्रिका तंतुओं की स्थायी क्षति या गिरावट का कारण भी बन सकती है। ये पुरुषों की तुलना में महिलाओं को अधिक प्रभावित करता है और इस विकार का सबसे अधिक निदान 20 से 40 उम्र की उम्र के बीच किया जाता है, मतलब उसके बाद इसका निदान करना मुश्किल हो जाता है, लेकिन ये किसी भी उम्र में देखा जा सकता है। इसकी कई संभावित कारण हैं, जिसमें कुछ कारण शामिल हैं, जैसे स्व प्रतिरक्षी विकार, संक्रामक एजेंट जैसे वायरस कोई हमला कर दे, या पर्यावरणीय कारक कोई हो सकता है, इसमें आनुवांशिक कारक भी हो सकता है। और इसके संकेत या लक्षण क्या होंगे, तो इसमें ये विभिन्न रोगियों में व्यापक रूप से अलग-अलग होता है और ये केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में तंत्रिका फाइबर क्षति के स्थान और गंभीरता पर निर्भर करता है। कुछ लोगों में हल्के लक्षण होते हैं, जैसे कि धुंधली दृष्टि, सुन्नता और अंगों में झुंझुना झुंझुनी।
गंभीर मामलों में व्यक्ति के पक्षपात, दृष्टि हानि और गतिशीलता संबंधी समस्याओं का अनुभव हो सकता है। उपचार में इसके क्या करना चाहिए? तो इसे मल्टीपल स्क्लेरोसिस का ये कोई इलाज नहीं है। हालांकि ऐसे उपचार हैं जो हमलों से तेज़ी से उबरने, बीमारी के स्तर को संशोधित करने और उनके लक्षणों को प्रतिबंधित करने में कुछ मदद कर सकते हैं। बाकी कोई स्थायी इसका इलाज अभी तक नहीं है। हमारा अगला आर्टिकल है पेनगंगा नदी के बारे में, तो आइए देखते हैं। तो ये हमारे भारत का मैप है और ये है पेनगंगा नदी, ये पेनगंगा नदी है। अब आइए देखते हैं, अभी हाल ही में महाराष्ट्र के विदर्भ क्षेत्र में पेनगंगा नदी पर प्रभावित बांध परियोजना के खिलाफ विरोध विरोध प्रदर्शन किया गया है, तो तभी ये चर्चा में है। पेनगंगा नदी, जिसे पेनगंगा नदी के नाम से भी जाना जाता है, ये महाराष्ट्र के यब यवतमाल जिले के प्रमुख नदी है, जिसे जिले की दक्षिण पूर्वी सीमा के साथ घुमावदार रास्ते में बहती है। इसकी उत्पत्ति महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में अजंता पर्वतमाला से होता है। ये वर्धा नदी की एक प्रमुख सहायक नदी है, जो जिले की अन्य प्रमुख नदी है। वर्धा नदी बेनगंगा नदी की में बहती है और प्राणहिता नदी बनाती है, जो अंततः गोदावरी नदी में मिल जाती है। जैसे इसमें ये ये पेन ये पेनगंगा है और ये वर्धा में मिलती है और वर्धा वर्धा आके प्राणहिता बना के बनाती है और फिर ये वर्धा नदी इसमें आके गोदावरी नदी है ये, और गोदावरी नदी में ये मिल जाती है। इसकी जड़ें बहुत गहरी हैं और इसका पता लगाना कठिन है। इस नदी की कुल लंबाई छः सौ छिहत्तर किलोमीटर है। प्रमुख सहायक नदियों में इसमें अदन, कास, अरुणावती, कयाधु और पूस नदियां शामिल हैं। पेनगंगा नदी बरसात और सर्दियों के मौसम में बाढ़ का कारण बनती है। गर्मियों में आनुवांशिक रूप से बाढ़ इसमें आ जाती है। ये महाराष्ट्र में वाशिम और यवतमाल जिला को सिंचाई प्रदान करता है करती है। नदी पर बांध बनाए जा सकते हैं, जिसके नाम पर ऊपरी पैनगंगा और निचला पैनगंगा इस बांध को ईसापुर बांध से भी के नाम से भी जाना जाता है। अब आइए देख लेते हैं, नदी पर बांध बनाए जा, जा रहे हैं जिनके कारण ये ऊपरी पैनगंगा निचला पैनगंगा इस बांध को ईसापुर बांध के नाम से जाना जाता है। और अगला आर्टिकल हमारा है global states of multi hazards early early warning system 2023 शीर्षक एक रिपोर्ट जारी करी गई है, उसके बारे में देख लेते हैं। तो ये रिपोर्ट अभी संयुक्त राष्ट्र संघ और विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने संयुक्त रूप से जारी की है। Multi hazard early warning system ये खतरनाक घटनाओं में घटित होने वाली से पहले आपदा जोखिम को कम करने के लिए समय पर कार्रवाई करने में व्यक्तियों, समुदायों, सरकारों और व्यवसायों आदि को सक्षम बनाता है। M H E W S के चार स्तंभ हैं। इसमें आपदा जोखिम का ज्ञान, पर्यवेक्षण और निगरानी, संचार तथा प्रतिक्रिया की तैयारी। इस रिपोर्ट में सेंडाई फ्रेमवर्क 2015 से 30 के तहत निर्धारित लक्ष्य की तुलना में एम एच ई डब्ल्यू एस की वर्तमान वैश्विक स्थिति का आकलन किया गया है।
इसका टारगेट तो M H E W S की उपलब्धता का उस तक पहुँच में पर्याप्त वृद्धि करना है। इस रिपोर्ट के मुख्य बिंदुओं पर एक नज़र डालते हैं तो ये 101 देशों ने M H E W S से लैस होने की सूचना दी है। इसमें पचानवे देशों ने आपदा जोखिम न्यूनीकरण रणनीति लागू की है। कॉमन अलर्टिंग प्रोटोकॉल से आधिकारिक स्रोत से जनता तक समय पर सूचना पहुंचाने में मदद की है। अल्प विकसित देशों और छोटे द्वीपीय विकासशील देशों में 400 मिलियन से अधिक आबादी की बाढ़, सूखे आदि के लिए बेहतर पूर्वालो-, पूर्वानुमान व चेतावनी प्रणालियों तक पहुंच है। चुनौती क्या है इसकी? तो विश्व का केवल आधा हिस्सा ही अग्रिम चेतावनी प्रणाली के दायरे में है। आपदा व खतरनाक घटनाओं के अचानक से घटित होने तथा उनकी बढ़ती जटिलता और गंभीरता के कारण आपदा का खतरनाक घटनाओं के अचानक जो M H E W S की क्षमता होती है उसको चुनौती मिल रही है। भारत में आपदा जोखिम से संबंधित ज्ञान और प्रबंधन, चेतावनी प्रणाली, प्रसार व संचार तंत्र आदि पर्याप्त नहीं है। हालांकि भारत के पास तैयारी, प्रतिक्रिया, डिटेक्शन, निगरानी और पूर्वानुमान संबंधी क्षमताएं कुछ मौजूद हैं। आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए शुरू करी गई कुछ पहलें भी हैं, उनको देखते हैं। तो आपदा न्यूनीकरण के लिए वैश्विक स्तर पर कुछ पहल है, उसमें सभी के लिए अग्रिम चेतावनी पहल, इसको, इसका लक्ष्य 2027 तक पृथ्वी पर सभी को आपदा जोखिम न्यूनीकरण प्रयासों के तहत कवर करना है। अफ्रीका और एशिया के लिए regional integrated multi hazard early warning system यानी रिम्स स्थापित किया गया है। कुछ भारत ने भी पहले शुरू करी गई हैं। इसमें 2016 में आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए पहला एशियाई मंत्री स्तरीय सम्मेलन आयोजित किया गया था। आपदा रोधी अवसंरचना के लिए गठबंधन 2019, भारतीय सुनामी अग्रिम चेतावनी प्रणाली 2007 और I F L O W Mumbai और C F L O W S Chennai जैसी बाढ़ चेतावनी प्रणालियाँ जैसी पहले भारत द्वारा की गई हैं। हमारा अगला आर्टिकल है जम्मू कश्मीर में अभी दो विधेयक लोकसभा में प्रेरित किया, मतलब पारित किया गया है जम्मू कश्मीर से रिलेटेड, तो इसको देखते हैं। अभी जम्मू कश्मीर आरक्षण संशोधन विधेयक 2023, इसके तहत जम्मू कश्मीर आरक्षण अधिनियम 2004 में संशोधन किया जाएगा। ये अधिनियम अनुसूची, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग है, उनके सदस्यों को नौकरियां एवं व्यावसायिक संस्थानों में प्रवेश को में आरक्षण प्रदान करता है। इस अधिनियम के तहत S B S E V C में निम्नलिखित शामिल होते हैं। इनमें तो क्या कौन-कौन शामिल होंगे? तो ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ा घोषित किया गया है। वास्तविक नियंत्रण रेखा और अंतर्राष्ट्रीय सीमा से सटे क्षेत्रों में रहने वाले लोग तथा ऐसे लोग जिन्हें अधिसूचना के तहत कमजोर और वंचित वर्ग सामाजिक जातियों के आधार पर उनके रूप में सूचीबद्ध किया गया है।
इस विधेयक में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर द्वारा अधिसूचित कमजोर और वंचित वर्गों के लिए स्थान पर अन्य पिछड़ा वर्ग का प्रावधान करता है। इस अधिनियम से से कमजोर और वंचित वर्ग की परिभाषा को भी हटा दिया गया है। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन संशोधन विधेयक 2023, तो ये जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 में संशोधन करेगा। इस विधेयक के मुख्य उपबंधों पर एक नज़र देख लेते हैं। तो इसके तहत जम्मू कश्मीर विधानसभा में सीटों की कुल संख्या तिरासी से बढ़ाकर नब्बे कर दी गई है। इसमें अनुसूचित जाति के लिए सात सीटें और अनुसूचित जनजाति के लिए नौ सीटें आरक्षित की गई हैं। विधानसभा में उपराज्यपाल द्वारा सदस्यों का नाम निर्देशन, इसमें कश्मीरी प्रवासी समुदाय से अधिकतम दो सदस्य को नाम निर्दिष्ट किया जाएगा। इसमें से एक सदस्य महिला होगी। जम्मू कश्मीर के जो पाकिस्तान अधिकृत हिस्सा है, पीओके है, उसके विस्थापित समुदायों के लिए भी एक सदस्य को नाम निर्दिष्ट किया जाएगा। हमारा अगला आर्टिकल है मियावाकी वृक्षारोपण विधि के बारे में। तो आइए देखते हैं। अभी South Eastern Coal Field Limited Chhattisgarh की कोयला खनन बेल्ट ने मियावाकी विधि का उपयोग करके वृक्षारोपण करेगी है। तो मियावाकी विधि क्या होती है? तो इस विधि का नाम जापानी वनस्पति शास्त्री थे एक अकीरा मियावाकी, उनके नाम पर रखा गया। इस विधि में, में प्रति वर्ग मीटर <clears throat> उसके भीतर मतलब दो से चार प्रकार के देशज वृक्ष झाड़ियाँ, ग्राउंड कवर प्लांट्स आदि रोपित किए जाते हैं। इससे छोटे भूखंड पर घने वितान यानी कैनोपी की परत वाले वन तैयार हो जाते हैं। इसमें वृक्षारोपण के लिए ऐसे पादपों की प्रजातियां चुनी जाती हैं जो कठोर मौसम और पानी की कमी की स्थिति में भी जीवित रह सकती है। मियावाकी <clears throat> विधि के लाभ क्या है? तो मियावाकी विधि के लाभों में ये वन को कम समय में तेजी से बढ़ाते हैं, शहरी वानिकी में योगदान देती हैं और ये कार्बन संचयन में वृद्धि करती हैं। वायु और ध्वनि प्रदूषण को कम करने में ये सहायक हैं और ये वन वन स्थानीय पक्षियों और कीड़ों को आकर्षित करते हैं, उनके लिए भी ये लाभदायक मतलब हैं। हमारा अगला आर्टिकल है स्वचालित राष्ट्रीय स्वचालित फिंगरप्रिंटिंग पहचान प्रणाली के बारे में, यानी नॉफिस के बारे में। तो 2023 में अब तक नॉफिस का को मतलब देश में 1022 स्थानों पर स्थापित किया गया है। तो इसके बारे में देख लेते हैं। तो ये N A F I S NAFIS राष्ट्रीय स्तर पर खोज योग्य डेटाबेस है। इसे अपराध और अपराधियों से वंचित फिंगरप्रिंटिंग डेटा एकत्रित है। इसका प्रबंधन राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एनसीआरबी द्वारा केंद्रीय फिंगरप्रिंटिंग ब्यूरो यानी सीएफपीबी में किया जाता है। इसमें किसी अपराध के लिए गिरफ्तार किए गए व्यक्ति या व्यक्तियों को एक विशिष्ट 10 अंकीय नेशनल फिंगरप्रिंटिंग नंबर प्रदान किया जाता है। नाफिस अपराध और अपराधी ट्रैकिंग नेटवर्क एवं सिस्टम डेटाबेस में प्रत्येक गिरफ्तार व्यक्ति के लिए एक विशिष्ट आइडेंटिफायर यानी पहचान का कोई साक्ष्य प्रदान करता है। नाफिस और सीसीटीएनएस दोनों एक बैकएंड पर जुड़े होने के कारण ऐसा संभव हो पाता है। हमारा अगला आर्टिकल है भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के बारे में।
अभी हाल ही में इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने आई फोर सी से मिले इनपुट के आधार पर सौ से अधिक वेबसाइट को ब्लॉक कर दिया है। आई फोर सी की स्थापना केंद्रीय गृह मंत्रालय ने की थी। इसे देश की सभी प्रकार की साइबर अपराधों से समन्वित और व्यापक तरीके से निपटने के लिए स्थापित किया गया था। आई फोर सी के निम्नलिखित उद्देश्य हैं। इसमें साइबर अपराध से जुड़ी शिकायतें दर्ज करने की प्रक्रिया को आसान बनाना, सक्रिय साइबर अपराध की रोकथाम और कानूनी प्रवर्तन एजेंसियों के लिए एक अग्रिम चेतावनी प्रणाली के रूप में कार्य करना, साइबर अपराध की रोकथाम के लिए जनता को जागरूक करना और पुलिस अपराधी, लोक अभियोजकों और न्यायिक अधिकारियों की क्षमता निर्माण और राज्य और केंद्र शासित प्रदेश कहीं भी हो उसमें शासित सहायता करना आदि इनका कार्य आई फोर सी का है। हमारा अगला आर्टिकल है नोटा के बारे में। तो नोटा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी ईवीएम में उपलब्ध विकल्पों में से एक होता है। यानी दो, अगर ये, ये चिन्ह है दो और तो एक यहाँ पर नोटा भी दिया जाता है सबसे नीचे, तो अगर व्यक्ति चाहे तो विकल्प वो नोटा वाला चुन सकता है। तो यदि मतदाता चुनाव लड़ने, लड़ रहे हैं तो उम्मीदवारों को अपना वोट नहीं देना चाहता है तो वह नोटा बटन का विकल्प चुन सकता है। अगर उसको कोई पसंद नहीं है जितना व्यक्ति लड़ रहे हैं तो नोटा दबा सकता है। नोटा विकल्प की शुरुआत People's Union of Civil Liberties बनाम भारत संघ मामले में सुप्रीम कोर्ट के निर्देशन में 2013 के बाद से शुरू हुई। ये किसी निर्वाचन क्षेत्र में नोटा सबसे अधिक वोट मिलने पर वहां पुनर्मतदान करने का कोई प्रावधान नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के निर्णय दिया था कि नोटा विकल्प केवल प्रत्यक्ष चुनावों में ही उपलब्ध होगा और ये राज्यसभा सदस्यों के चुनाव में ऐसे कोई अप्रत्यक्ष चुनाव में लागू नहीं होगा। अब हमारा अगला आर्टिकल है रुक्मिणी लक्ष्मीपति के बारे में। तो अभी ये चर्चा में है थोड़ा, तभी इनके बारे में देख लेते हैं थोड़ा। तो ये आंध्र प्रदेश के पश्चिमी गोदावरी जिले की एक स्वतंत्रता सेनानी व समाज सुधारक थी और इनका जन्म अठारह सौ बानवे में हुआ था और उन्नीस सौ इक्यावन में उनका देहांत हुआ। ये और ये महात्मा गांधी जी से और सी राजगोपालाचारी और सरोजिनी नायडू जी से बहुत प्रभावित थी। इनके कुछ योगदान थे तो इनमें इन, इन्होंने मद्रास प्रेसिडेंसी में वेदरायण में सविनय अवज्ञा यानी न, जो नमक कानून था वो सत्याग्रह 1930 में हुआ था, उसमें हिस्सा लिया था और ये पहली महिला थी जिन्हें नमक सत्याग्रह के दौरान कैद किया गया था, ध्यान रखना। इन्हें मद्रास विधान परिषद के लिए चुना गया था। बाद में विधानसभा की सदस्य बनने वाली पहली ये महिला बनी। 1946 में मद्रास प्रेसिडेंसी कैबिनेट में स्वास्थ्य मंत्री के रूप में भी कार्य किया और राज्य की ये पहली महिला मंत्री बनी थी। व्यक्तित्व मूल्य तो इनके व्यक्तित्व में साहस, धैर्य और निस्वार्थता व देशभक्ति की झलक दिखती है। आज के हमारे सारे आर्टिकल फिनिश हो गए। ये इनका चित्र है तिरुपति रुक्मिणी लक्ष्मीपति, ध्यान रखना इनका नाम इंपॉर्टेंट है। आज का वीडियो एंड करते हैं। Thank you, धन्यवाद।